नागिन 3 में आ रहे ट्विस्ट एंटर्न्स तर्शकों को जबरदस्ट एंटेटेन्मेंट का दोस्ट दे रहा है शो में कब क्या हो जाए इस बात का अंदाजा लगाना काफी मुश्किल हो जाता है बात की जाए शो की कहानी की तो आप पिछले एपिसोड में देखी चुके हैं कि करिश्मा तन्ना यानि की नकली रूही की एंटरी के बाद से बेला की जिंदगी में तुफान सा आ गया है नकली रूही ने बेला का ताज और लोगों का भरोसा सब को छीन लिया है नकली रूही ने सभी के सामने ये साबित कर दिया है कि वो ही असली नागरानी है वही बेला को इस साजिश के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है जब वो नकली रूही को देखती है तो वो हैराम रह जाती है अगर बात की जाए आने वाल एपिसोड की तो अभी बेला की मुश्किले कम नहीं होने वाली है क्योंकि नकली रूही बेला पर एक और हमला करने जा रही है जी हाँ आपने विल्कुल सही सुना जानकारी की माने तो नकली रूही माहिर से शादी करने जा रही है इसकी सबसे बड़ी वज़ा ये है कि वो बेला के प्यार को छीन कर उससे तरपाना चाहती है आपने तो देखा ही था कि जब माहिर उसे छोड़ के चला गया था तो वो किस तरह गम में डूब गई थी वेल जब इस शादी के बारे में बेला को पता चलेगा तो वो किस तरह से रियाक करती है ये देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा ऐसे में ये देखना काफी मज़ेदार होगा कि बेला खुद की सचाही साबित करने के लिए क्या कुछ कदम उठाती है शो के आने वाले इस ट्रैक को देखकर ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले एपिसोड में आपको काफी मज़ा आने वाला है बहरा हाल आप नागिन 3 के अकल एपिसोड के लिए कितने एकसाइटेड है हमें कमेंच के जरीए जरूर बताएं टेलिविजिन के लेटिस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें